Hello everyone, welcome on my YouTube channel. अगर आप सभी stock की डिटेल एनालिसिस पर वीडियो देखना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इस वीडियो में हम Crompton Greaves कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक यानी CG consumer electronics company की डिटेल एनालिसिस करने वाले हैं। तो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। इस कंपनी की शेयर प्राइस तीन सौ सैंतीस रुपये है और एक दिन में पॉइंट टू फाइव परसेंट की गिरावट देखने को मिली। पिछले पाँच दिन में पॉइंट थ्री एट परसेंट की गिरावट देखने को मिली। एक महीनों में ऑलमोस्ट पाँच परसेंट के नेगेटिव रिटर्न, पिछले छः महीनों में आठ परसेंट के नेगेटिव रिटर्न, एक साल में चौबीस परसेंट के नेगेटिव रिटर्न, पाँच सालों में चौबीस परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न, पाँच सालों में ऑलमोस्ट डेढ़ सौ परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न दिए। यहाँ बात करें कंपनी के बिजनेस एंड फंडामेंटल्स की, तो ये जो कंपनी है यहाँ पर lighting and electronic consumer durables यानी कंपनी जो है इलेक्ट्रॉनिक प्रोडक्ट्स सेल आउट कर रही है। मार्केट कैपिटलाइजेशन इक्कीस करोड़ का है। stock का लो तीन सौ बारह रुपये, stock का ही चार सौ बावन रुपये। बुक वैल्यू इकतालीस पॉइंट एक है। डिविडेंड यील्ड पॉइंट सेवन फोर है, यानी कंपनी थोड़ा डिविडेंड भी दे रही है। आर ओ सी तेईस परसेंट है जो कि काफ़ी अच्छा है। रिटर्न ऑन इक्विटी छब्बीस परसेंट है। यहाँ पे बात करें प्रमोटर होल्डिंग ऑलमोस्ट ढाई परसेंट की है और डेप्ट इक्विटी पॉइंट सिक्स टू है, यानी सोलह सौ छब्बीस करोड़ का डेप्ट है। और हाल में ही प्रमोटर्स ने ऑलमोस्ट 3.40% के स्टेक सेल किए हैं। इस वजह से इस कंपनी के stocks में काफ़ी गिरावट देखने को मिली है। यहाँ बात करें F I S holding almost चालीस परसेंट है और हाल में ही एफ I S ने ऑलमोस्ट ढाई परसेंट के स्टेक्स बाई किए हैं। डी I S holding पैंतालीस परसेंट है और डी I S ने भी पॉइंट टू फाइव परसेंट के स्टेक्स बाई किए हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हो कैपिटल गुड्स इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट्स में इस कंपनी की रैंक फोर्थ नंबर की है। और यहाँ बात करें कंपनी के quarter on quarter basis result की, काफ़ी टाइम से इस stock के जो क्वार्टरली रिजल्ट में गिरावट देखने को मिली थी, बट अभी यहाँ पे काफ़ी अच्छा प्रॉफिट देखने को मिला है, एक सौ अट्ठाईस करोड़ से एक सौ बत्तीस crore. Year on year basis यहाँ पे स्ट्रॉन्ग प्रॉफिट देखने को मिला, पाँच सौ तिरानवे करोड़ से ऑलमोस्ट पाँच सौ नब्बे करोड़ का, यानी ऑलमोस्ट प्रॉफिट हमें सेम ही देखने को मिला है। रिजर्व्स की बात करें तो कंपनी के पास काफ़ी अच्छे रिजर्व्स हैं, तेईस सौ तीस करोड़ से चौबीस सौ चौरासी करोड़ के रिजर्व्स हैं और बोरोइंग सोलह सौ छब्बीस करोड़ का है। यहाँ पे अदर बात करें यानी प्रमोटर होल्डिंग की, तो कंपनी के प्रमोटर्स के पास ढाई परसेंट के स्टेक्स हैं। एफ I S और डी I S ने काफ़ी अच्छा स्टेक्स इस stock में इन्वेस्टमेंट किया है। और आप यहाँ देख सकते हो almost Aditya Birla Sun Life Trust private limited के पास फोर परसेंट के स्टेक्स है और H D F C trust company के पास यहाँ पे साढ़े चार परसेंट के स्टेक्स है और अदर म्यूचुअल फंड्स ने भी काफ़ी अच्छा इन्वेस्टमेंट इस कंपनी पे किया हुआ है।
यहाँ बात करें गवर्नमेंट के पास 0.24 परसेंट के स्टेक्स है और बाकी पब्लिक होल्डिंग 12 परसेंट है। यानी ऑल ओवर कंपनी के जो फंडामेंटल्स है हमें स्ट्रॉन्ग देखने को मिले हैं, बट यहाँ पे प्रमोटर होल्डिंग कम होने की वजह से इस stock में गिरावट देखने को मिली। और यहाँ देख सकते हैं कंपनी की ऑफिशियल वेबसाइट बीएसई पर, जैसा कि हाल में ही कंपनी ने दो रुपये पचास पैसे का डिविडेंड दिया, इक्कीस में भी दो रुपये पचास पैसे का डिविडेंड दिया है, यानी कंपनी ने काफ़ी अच्छा डिविडेंड भी दिया है। अगर आप लॉन्ग टर्म के हिसाब से सोचते हो तो इस कंपनी में थोड़ा इन्वेस्टमेंट कर सकते हो, क्योंकि कंपनी का जो फंडामेंटल्स है काफ़ी स्ट्रॉन्ग हमें देखने को मिला है। थैंक यू दोस्तों।